16 अप्रैल को यूपीएससी मेंस का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इसमें ips ऑफिसर और उत्तराखंड के पूर्व पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार की बेटी कुहू गर्ग ने भी 178वीं रैंक हासिल की है।
यूपीएससी मेंस का रिज़ल्ट जारी हो चुका है और जो उत्तराखंड के पूर्व डीजीपी अशोक कुमार हैं, उनकी जो बेटी है कुहू गर्ग, उनकी 178 रैंक जो है उन्होंने हासिल की है और अपने पिता के साथ साथ उन्होंने प्रदेश का नाम रोशन किया है। तो सीधे जान लेते हैं उनसे कि किस तरह से वह एक बैडमिंटन प्लेयर रही है, नेशनल लेवल हो या फिर इंटरनेशनल लेवल हो, उसके लिए वह खेली है और गेम से किस तरह से जो है सिविल सर्विसेज की उन्होंने तैयारी की। तो सबसे पहले तो मैम शुभकामनाएं हैं आपको, बहुत बहुत बधाई है आपको।
Thank you.
और सबसे पहले जानेंगे कि कहाँ से इस सफ़र की शुरुआत हुई।
First of all thank you आपकी विशेज़ के लिए और जो आपने पूछा उसके लिए आई थिंक बचपन से हम जैसे एनवायरनमेंट में रहे हैं, पापा को देख के बहुत इंस्पिरेशन मिलती थी कि वो अपने uh, वो कितने ज़्यादा सोसाइटी को सर्व कर सकते हैं, कितना नेशन को सर्व कर सकते हैं। मगर uh, मैं बहुत अर्ली एज पे अराउंड the age of 12 मेरा focus shifted more on badminton. एक घर पे हमेशा था कि पढ़ाई बैडमिंटन को बैलेंस करके चलना है, बट जैसे जैसे मैं इंडियन टीम में आई थी फोकस उधर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। अ, जब 2020 में लॉकडाउन हुआ था और हम घर आए थे, आई थिंक वो एक वापस से कहीं मेरा लाइक रीइग्नाइट हुआ। वापस मैंने देखा कि कितना पापा वापस या, मतलब जो चीज़ मैं पिछले 7-8 साल से इससे दूर थी, वापस मैं उसकी तरफ आई। मैंने देखा कि वो कितना काम कर रहे हैं, कितना उनका प्रेस्टीजियस जॉब है। ये पता था सर्जरी और उसके आगे का रिहैब मुझे मिनिमम 1.5 साल के लिए मुझे ब्रेक लेना पड़ता स्पोर्ट्स से। तो मैंने सोचा इसी टाइम को अच्छे से यूज़ करते हैं। और मेरा जब सिविल सर्विसेज की तरफ है, मुझे भी देश की सेवा करने का बहुत ज़्यादा मन है।
ठीक है, आपने जैसे कि बताया कि आप अपने पिता से लगातार सीखती रही हैं बचपन से, आपकी माता जी के साथ भी हमने देखा है कि आपकी बहुत ज़्यादा बॉन्डिंग रही है।
हाँ।
कभी ऐसा कि आपके पिता जैसे बाहर पोस्टिंग पे रहे हैं, आप दूर रहे हैं, आप फैमिली से जो है दूर रहे हैं, कभी उनको मिस किया, कभी कुछ ऐसा हुआ है लाइफ में कि हाँ जब आप, क्योंकि माता जी तो आपके साथ हमेशा रही हैं, लेकिन क्या कभी पिता की कमी कभी महसूस हुई है कि हाँ अगर वो होते तो मैं और ज़्यादा बेहतर कर सकती थी या कुछ ऐसा?
अ, तो पापा का जॉब तो ऐसा था कि बचपन से वो बहुत बिज़ी रहे हैं। हमारे मतलब हमें पूरे दिन पापा <laughs> नहीं दिखते थे क्योंकि वो ऑफिस में ही रहते थे, हमारी बर्थडे पार्टीज़ पे भी बहुत बार नहीं आ पाते थे। बट उसके बिना भी हमें पता था उनका सपोर्ट हमेशा हमारे साथ है। कोई भी इम्पोर्टेंट चीज़ हमें नहीं होती थी तो पापा ही हमारी लाइफ में हमारे मेन गाइडिंग लाइट थे।
डिस्कस करनी।
तो उन्होंने उसकी कमी कभी हमें ऐसे मतलब जस्ट बिकॉज़ वो जॉब में वैसे बहुत बिज़ी थे, उन्होंने उसकी कमी हमें फील नहीं होने दी।
एंड बाकी आई थिंक वही है, हम लोग क्योंकि हमेशा मूव अराउंड करते रहे हैं, पापा की ट्रांसफ़र्स होती रही, बैडमिंटन की वजह से नेशनल कैंप के आ, में चले गई थी 2013 से मैं वहीं पे थी, तो मैं घर से दूर काफ़ी समय रही हूँ।
हैं।
तो आई थिंक आजकल तो phone calls and you know WhatsApp and Skype का जैसे पूरा है, वीडियो कॉल्स, सब लोग एक कॉल अवे हैं, जब भी ज़रूरत है पेरेंट्स हमेशा साथ रहे हैं एंड उनके सपोर्ट से ही जितना कर पाए मैं कर पाई। आई थिंक मेरे स्पोर्ट्स की वजह से भी मुझे बहुत इन सब चीज़ों में हेल्प मिली है, क्योंकि पंद्रह साल से रोज़ सुबह आप साढ़े पाँच छः बजे उठ के ट्रेनिंग के लिए जाते हो, खुद सेल्फ मोटिवेटेड होके सब कुछ खुद ही करना होता है। तो
कुहू, आपसे ये जानना चाहेंगे, आपने मतलब स्कूलिंग जो की है किसी एक स्कूल से नहीं की है, अलग-अलग स्कूलों से की है, तो ऐसे में जो हैं दोस्त कई बने होंगे आपके, लेकिन कुछ ऐसे दोस्त जो अ, हमेशा कहीं ना कहीं उनकी दोस्ती जो है रहने वाली है, जो कहीं ना कहीं आपको किसी चीज़ के लिए मोटिवेट करते होंगे, आप इतना अच्छा प्रदर्शन करती होंगी तो आपको जो है अ, मतलब हौसला देते होंगे, क्या कुछ ऐसा कोई दोस्त है या फिर?
तो जैसा आपने राइटली बोला, पापा की ट्रांसफ़र्स की वजह से मैंने भी बहुत सारे स्कूल्स चेंज करे एंड उसकी वजह से बहुत समय नहीं मिलता था फ्रेंड्स बनाने का, बट आई थिंक हर जगह से एक एक दो दो ऐसे फ्रेंड्स हैं जिनके साथ अभी भी मैं टच में हूँ। एंड uh, मेरे संस्कृत मैंने सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करा class eight to class twelve Delhi में, एंड वहाँ की जो मेरे uh, दो तीन बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स हैं, आई थिंक उनका सपोर्ट, उनसे मैं कांस्टेंट टच में थी। उनमें से एक ने रिसेंटली लास्ट ईयर भी यूपीएससी क्लियर किया था, तो उनकी गाइडेंस मेरे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही।
जैसे हरियाणा पानीपत से आपका ददिहाल है, आपके जो पेरेंट्स हैं, आपके जो पिता है वहाँ से हैं। एक ज़माना था हरियाणा में जो है जो महिला का, जो बेटियों का रेशो काफ़ी ज़्यादा गिर रहा था, ग्राफ काफ़ी गिर रहा था, लेकिन आपकी बात करें या फिर साइना नेहवाल हैं, कई सारी ऐसी लड़कियां हैं हरियाणा से जो बिलोंग करती हैं और काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रही हैं। तो आप कितनी सोसाइटी में जो है कितना चेंज देख रही हैं, उस रेशो में कितना जो है बदलाव देख रही हैं कि बदलाव आ रहा है?
आई थिंक बदलाव तो बहुत आ रहा है, एवरी जनरेशन में हम ये चेंज देख रहे हैं। आज मेरे साथ के जितने लोग हैं, मैं देखती हूँ कि वो अपनी बेटियों को बहुत ज़्यादा इनकरेज कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं कि वो जो भी परस्यू करना चाहें उसके लिए उनके पीछे खड़ी है उनकी फैमिली। तो ये बदलाव आ रहा है। और आई थिंक जब आप रोल मॉडल्स को देखते हैं, वो साइना नेहवाल हो, वो फोगाट सिस्टर्स हों, कोई भी किसी भी फील्ड से हो, हर हर फील्ड में लड़कियाँ बहुत अच्छा करें।
अ, तो हमने बात की कुहू गर्ग से, जो कि उत्तराखंड ही नहीं बल्कि हरियाणा और पूरे देश भर का नाम जो है रोशन कर चुकी हैं। खेल की बात करें, खेल के लिहाज से भी, और वहीं जो है अब जिस तरीके से उन्होंने रैंक हासिल की है यूपीएससी मेंस परीक्षा में, तो ऐसे में जो है कहीं ना कहीं वो प्रदेश भर का नाम रोशन कर रही हैं और लोगों के लिए प्रेरणा भी बन रही हैं। देहरादून से मेहना आज़मी, local18 के लिए।